हेलो फ्रेंस नमस्कार इंडिया टिटिएच इलेक्टोनिक्स यूटूब चानल पे आप सभी का स्वावत है दूस्तों मेरा नाम है अजित कुमार दूस्तों आज मैं आपको बताऊंगा सब्सक्राइब कैसे चरहा सकते हो अपने MPG4 यह MPG2 में तो दोस्तों देख सकते हैं यह MPG2 काड है दोस्तों इसमें भी बहुत ही आसानी से जो प्रोग्रामर यहां पर देख सकते हैं इससे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं यह दोस्तों देख सकते हैं यह पोटीजी के वाल है और दोस्तों कुछ ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है और मडल सीच 341 मीनी प्रग्रामर देख सकते हैं यहां पे लिखा हुए इसी से आप यह दुनों कार्ड में MPG4 हो या MPG2 हो बहुत ही आसान तरीके से सब्सक्राइब कर सकते हो तो इस वीडियो को एंटर देखें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल एकांगेंटी को दबा दे ताकि ऐसा ही इंफ्रमेशन दोस्तों आपको आगे भी मिलती रहेगी तो दोस्तों चलिए आपको मैं बताता हूँ कि कैसे आपको सब्सक्राइब करना है वो भी आसान तरीके से तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक फ्लेस आईसी नजर आ रहे हैं देख सकते हैं कि अग्याइद आए देरहा होगा दोस्तों और यहां पर दोस्तों एक बिन्दू सा बना हुआ है देख सकते हैं थोड़ा जियुम करके दिखा शालता हो जो यह फ्लेस आईसी है देख सकते हैं यह पर एक बिन्दू बना हुआ도 यहां पे इधर चार पिन होता है और इधर चार पिन होता है देख सकते हैं इधर चार पिन है इधर चार पिन और इधर चार पिन है तो यह आठ पिन होता है दोस्तों और सबसे यहां पे बात कर ले तो यहां पर एक बिंदू होता है देख सकते हैं यहां पर एक बिंदू होता है जो कि आपको दिखाता हूं देख सकते हैं यहां पर एक बिंदू है देख सकते हैं यहां पर एक बिंदू है यह उसके सामने जो यह पॉइंट है यह एक नमबर है तो दूस्तों प्रोग्रामर में भी आपको बता रहता हूं on a race में आर्ट वाय को विल्ड किया है कि देख सकते हैं इसमें हम आठ वाय को इसे हैं यहां हपे आठ और यहां से चालू होता है यह इए एक नंबर रेट देख सकते हैं इसके नीचे एक नमर लिखा हुआ हो आए और ईधर चार नमर चार- कि पांच शे शात आठ तो दुस्तों आपको यह प्रोग्रामर में कैसे लगाना ये दुस्तों लग्वियु दिखाई दिखाई दे रहे इधर एक नमबर आएगा तो ऐसे इसको घुमा लेना है और ऐसे डाल देना है कि देख सकते हैं और इसको ऐसे लग कर देए लग के तरफ एक नमबर आएगा जो यह लॉक आपको दिखाए देए इधर एक नमबर आएगा अब दुस्तों सब्सक्राइब कैसे करना है आपको बताते हैं कि देख सकते हैं MPD for receiver में यहाँ पर काड़ और यहाँ पर भी एक बिंदू दिखाए दे लेगे एक नमबर है तह एक नमबर से आठ नमबर आपको यह वाली वाय को सोल्ड करना है दूस्तों कि नहीं पर एक से आठ नमबर तक यह वाली wire को sold कर देना है उसके बाद अपने mobile phone या laptop अगेरा जो भी है PC आप बहुत आसान तरीके से चरा सकते हो और एक बात बताना चाहते हैं दोस्तों कि यहाँ पर देख सकते हो यह दूस्तो जब भी आप वायर को यहां पे सोल्ड करोगे तो यह बार बार क्या होता है दूस्तो यह इधर उधर सड़ जाएगा या दोनों पीन में सड़ जाएगा जो फ्लेस आइसी का पीन बारीकी से आप देख सकते हैं इसका जो पीन है बहुत नजदिक नजदिक है इस सकते हैं इसमें मैं कैसे वायर को कनेक्ट किया है यह जो पंखा का वायर आता है ना जो पतला वाला उसी को मैंने यहां से सोल्ड करके और देख सकते हैं कैसे बना दिया है एक सभी वायर को वैसे ही मैं बना दिया है देख सकते हैं दूसरा वायर भी देख सकते हो यहां पर और यह तिसरा वायर भी देख सकते हूं सब वायर को मैं वैसे ही बना दिया है और यहां पे टेपिंग कर दिया है कि देख सकते हैं क्योंकि हमको यह सुल्ड करने में आसानी होता है दोस्तों और एक बात बता देना चाहता हूं दोस्तों आप जब भी प्रोग्रामर खर दें तो यह वाली चिंटी ना खर दें यह दोस्तों यह चिंटी 300-300 रिप्य में मिल जाता है लेकिन यह एक से दो बार इसको फिल साइसी में ऐसे पकराएंगे और थीसरे चोटे बार यह नहीं पक करता है दोस्तों यह कुछे यह वाला जो आपको दिखाई रही है कि ये वाली यह ऐसा फिरी में लिड़ाता है तो इतना खेकेना है क्यों ज्यादा पैसा बढ़ाद करना है इतना कर देंगे तो आपने से जो प्रोग्रामर्ण करते हैं और बेल के घंटी को दबाते तहीं है दोस्तों एक ही बार दबाना है दोस्तों ताकि हमार लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक लिए जाहिन दोस्तों